लेकिन जो ये दिरिश्य अध्यक्ष मौद है इस प्रजात अंत्र के मंदिर में आज हम देख रहे हैं जिस प्रजात अंत्र के मंदिर में इस देश की संस्कृती इस देश का सदवाव इस देश की विचारधारा निर्मित की जाती जिस प्रजात तंत्र के मंदिर से देश की 140 करोड जंता अपनी प्रेणा लेती उस प्रजात तंत्र के मंदिर में ये सपष्ट हो गया है अध्यक्ष मौदे कि इन लोगों को ना देश की चिंता है ना प्रधान मंत्री के पद की चिंता है ना राष्ट्रपती के पद की चिंता है इनको तो केवल अपनी हैसियत की चिंता है ये देश पर पून रूप से पष्ट हो गया है अधियक्ष मोदे मुझे बीस साल हो गए है इस संसद में मेरा अपना सौभाग्य में मानता है लेकिन ऐसा द्रिश्य में मैंने दो दशक में नहीं देखा है कि जिस तरीके से इस देश के सर्वोच्य पद के व्यक्ति 140 करोड जन्ता के रिदे में स्थापे इस देश के प्रदान मंत्री के प्रती जो सब्दों का उप्योग में फक्स के दौरा किया गया है मैं मानता हूँ कि सदन के सामने नहीं लेकिन देश की जन्ता के सामने इने माफी मांदी चाहिए आज जो ग्रिश्य हम देख रहे हैं अध्यक्ष महुदे कि आविश्वास प्रस्ताव के आधार पर अध्यक्ष महुदे मैं आपका संगरक्षन चाहूंगा ये बोलने के लिए कभी तैयार हो जाते हैं लेकिन सुनने के लिए तैयार नहीं होते ना देश की जन्ता की ठोक कर दो बार चुनाव में नतीजा हजमल करने के लिए तैयार है मैं सदन की बात सुनने के लिए तैयार है आज जो स्तिती उत्पन हुई है अध्यक्ष महुदे जो अब इश्वास प्रस्ताव लाया गया है सर आपका संग्रक्षन में चाहता हूँ इनको कंट्रोल किया जाए देश की जन्ता ने तो अपना पूरा पूरा परिणाम इनके चेरे पे दिखा दिया जो जड़्टा के सामने नहीं कर पा रहे वो आज सदल में बेड़के कोशिश कर रहे है करने के लिए में जो ओविश्वास प्रस्ताव इनके द्वारा यहाँ लाया गया यह ओविश्वास प्रस्ताव मनिपूर की बात नहीं है निशन मनिपूर के आड़ में ये अपनी राजनितिक रोटियां सेखने के लिए आज यहां उपस्तित हुएं पिछले दो दिन से मैं सुन रहा हूँ अध्यक्समौत हम इनको भी बता दें कि अगर ये इनका वर्ताव रहा तो इनकी बात भी इस प्रजात अंत्र के मंदिर में हम सुनने नहीं देंगे पून रूप्स में हम सबस्ट करना चाहते हैं अध्यक्समौत जो आज जो इस शेत्र में और इस सदन में प्रस्तुति करण हुई है ये वो बादल है जो गरजना चाहते हैं लेकिन बरस्ते नहीं ये वो बादल है जो चर्चा में रहना चाहते हैं लेकिन चर्चा सुनना नहीं चाहते हैं अध्यक्समौत आज अध्यक्समौत हैं ये अविश्वास प्रस्ताव जो लागया है सारे आवश्यक विमर्श एक तरह रखे गए और इनकी हद एक तरह हमारे देश के प्रधान मंथ्री ने हमारे देश के प्रधान मंत्री ने सबाबती मौदे सदन के बाहर मनिपूर पर सम्वेदन शील्टा के साथ ब्यान दिए लेकिन इनका हट है कि ब्यान सदन के अंदर दे ग्रा मंत्री जी ने यहां बैठकर दिन प्रती दिन सपश्ट किया कि जिस दिन जिस घंटे पर आदचर्चा करना चाते हैं हम तयार है करना कि देने लेकिन सत्रह दिन इसी तरह ये सदन को इन्हों ने चलने नहीं दिया सत्र दिन मजबूर करके स्थगत किया और आज अध्यक्स सभापती महोदे मैं इस पश्ट करना चाहता हूँ कि जो ये लोग मौन वरत की बात करते हैं मैं इनसे पूछना चाहता हूँ उन्नीस सो तिरानवे में जब मनिपूर की जातिय हिंसा में साथ सो पचास लोगों की जान गई थी तब ततकालीन प्रधान मंत्री नर्सिमा राउजी ने सदन के अंदर मौन वरत यू धारण किया था इसका जवाब ये दे और केवल सन्दी उन्नीस सो तेरानवे में नहीं लेकिन दो हजार ग्यारह में जब मनिपुर में 123 दिन ब्लॉकेड चला जातिय हिंसा चली तब उस समय में भी ततकालीन प्रधान मंत्री मन मोहन सिंगी ने सदन के अंदर मौन वरत क्यू धारण किया था इसका उत्तर भी ये लोग दे तो सवापती मौदे मैं आपसे पूछना चाता हूँ कि ये अगर दोगली राजनीती नहीं है ये अगर पॉलिटिक्स ऑफ कन्वीडियन्स नहीं है तो क्या है मैं पूछना चाता हूँ आज सवापती मौदे लोग तांत्रिक व्यवस्था पर मैं इनको भाशन नहीं दूँगा लेकिन जो इनकी अफसरवादी सोच है उसका परदा फास्ट पूरे देश के जंता के समझ में रखना चाता हूँ ये जो समु है I.N.B.I.A. इस समु में एक प्रوفیسर है जो मॉरैलिटी की बात करते है सिदांतों की बात करते है मूलियों की बात करते है लेकिन प्रतिनिद्वव वो ऐक ऐसे दलके करते है जिन। ब्रषटा चार की नई कीरती बांस थापित की इस i.n.d.i.a समू में एक ऐसी समू की नेत्री है जिस समू की नेत्री सोचती है कि कश्मीर को भारत के साथ जोड़ना सबसे बड़ी भूल है ये इनका असली चरित्र है मुझे लगता है आप भाना ढून रहा है बाहर जाने का ये उचित नहीं है आपने अभिश्वास प्रस्ताव लाया उसका उत्तर जुनिया ये बिल्कुल मर्यादाहीन विवार करना उसके बाद वाकाउट करना ये लोग तांत्रिक संतधी वबस्त का अपमान है ये बात करवा करना नोट कर दिया आप लोग प्लीज अन्डबर मिनिस्टर प्लीज सवापती मोदे देश के देश की जनता ने इनको बहार का दर्वाजा दिखा दिया है अब सदन से भी स्वयम बहार जा रहे है इन्हें तो जवापती मोदे अपने अविश्वास प्रस्ताप पे स्वयमी विश्वास नहीं सुन लो सुन लो सुन लो तहरी रखो और सुन लो इतने उत्तेजित मत हो जो देश की जनता ने परिनाम दिया है वो स्विकार करो कर दो